जय हिंद मित्रों, यूट्यूब के Geo Buddha Classes में आप लोगों का स्वागत है। मैं Dr. Sushil Patel. आज हम भू-आकृति विज्ञान से संबंधित कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्न पर चर्चा करने जा रहे हैं, यानी MCQ। तो स्लाइड पे जो प्रथम क्वेश्चन देख रहे हैं कि बेस लेवल अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था, तो ए में है जेम्स हटन, बी में है पावेल, सी में है डब्ल्यू एम डेविस, डी में है वाल्टर पेग। तो इसका सही आंसर बी होगा, यानी पावेल के द्वारा जो है 1875 ईस्वी में बेस लेवल अवधारणा की संकल्पना का प्रतिपादन किया गया था। तो इसका सही आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरिता जीवन पूर्ण चक्र की संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया है? ए में है जी के गिलबर्ट, बी में है डब्ल्यू एम डेविस, सी में है जेम्स हटन, डी में है एल सी किंग। तो देखिए इसका सही आंसर बी होगा, यानी सरिता जीवन पूर्ण चक्र संकल्पना का प्रतिपादन जो है डेविस के द्वारा किया गया है, यानी डब्ल्यू एम डेविस के द्वारा किया गया है, तो बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित स्थल रूपों में से कौन उत्पत्ति में बहुचक्रीय है? ए में है सर्क, बी में है नदी विसर्प, डी सी में है अर्ध कर्तिक विसर्प, डी में है गोकुर झील। तो इसका सही आंसर सी होगा। अर्ध कर्तिक विसर्प जो है कि बहुचक्रीय स्थल रूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्ना, निम्नलिखित में से किसने उच्चावच के प्रदर्शन हेतु ब्लॉक डायग्राम की तकनीक का प्रतिपादन किया था? यानी ब्लॉक डायग्राम का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया है? स्थल रूप के उच्चावच को दिखाने के लिए जो ब्लॉक डायग्राम। तो ए में है थॉर्नबरी के द्वारा, बी में है लोबेक के द्वारा, सी में है गिलबर्ट के द्वारा, डी में है डब्ल्यू एम डेविस के द्वारा। तो इसका सही आंसर डी होगा, यानी ब्लॉक डायग्राम तकनीक का प्रतिपादन जो है डब्ल्यू एम डेविस के द्वारा किया गया है। तो इसका सही आंसर बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपर्दन अपर्दन के निम्नतम स्तर की संकल्पना का सर्वप्रथम प्रस्तुत किया था, यानी न्यूनतम स्तर का संकल्पना का यानी आधार तल का जो है, तो ए में है डेविड, बी में है पावेल, सी में है हट्टन, डी में है पेंग। तो इसका सही आंसर पावेल होगा, यानी आधार अपर्दन के बाद तो देखते हैं कि न्यूनतम आधार तल होती है, यानी जिसको क्या कहते हैं समुद्र तल कहते हैं, तो उस अवधारणा का जो है कि पावेल के द्वारा, यानी इसका सही आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी स्थलाकृति नवोन्मेष का परिणाम नहीं है? ए में है नदी वेदिकाएं, बी में है गंभीर भूत विसर्प, सी में है निक पॉइंट, डी में है संरचनात्मक सोपान। तो देखिए कि संरचनात्मक सोपान जो है नवोन्मेष का नहीं है। नवोन्मेष का मतलब यह होता है कि किसी भी स्थल खंड जो देखते हैं उसका अपर्दन हो रही है, और अपर्दन के क्रम में ही क्या होता है, जब तक वह जीर्णा अवस्था में आती नहीं है उससे पहले क्या होता है उसके पुनः उत्थान हो जाती है, और पुनः उत्थान हो जाने के कारण क्या होता है कि उसके ऊपर से फिर से नई चक्र प्रारंभ हो जाती है, और उससे जो स्थलाकृति की निर्माण होती है उसको नवोन्मेष स्थलाकृति कहा जाता है। तो संरचनात्मक सोपान जो देखते हैं जो नवोन्मेष स्थलाकृति में नहीं आती है, तो इसका सही आंसर डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधार तल में ऋणात्मक परिवर्तन होने से निम्न में से किस स्थलाकृति का निर्माण संभव है? तो देखिए निर्माण यानी कि जो आधार तल में ऋणात्मक, ध्यान रखना है क्या ऋणात्मक, यानी समुद्र तल से भी जो आधार तल का जब अपरदन नीचे हो जाए तो उससे जो स्थलाकृति की निर्माण होती है उसको किस नाम से जानते हैं? तो ए में जो है संरचनात्मक सोपान, बी में है रिया तट, सी में है जलोद शंकु, डी में है नदी वेदिकाएं। तो देखिए इसका सही आंसर डी होगा, यानी नदी वेदिकाएं जो है स्थलाकृति जो निर्माण होती है उसमें क्या होता है कि समुद्र तल से भी नीचे उसकी अपरदन हो जाती है। तो इसका सही आंसर जो हुआ डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नदी समतल की 1933 में अवधारणा किसने प्रतिपादित किया था? तो ए में देख रहे हैं कॉटन है, बी में है क्रिकमे है, सी में है बान रिचथोफेन है, डी में अल्फ्रेड वैगनर है। तो देखिए 1933 में जो नदी से अपरदन की जो अवधारणा प्रस्तुत की गई थी वह क्रिकमे के द्वारा किया गया था, जिसमें देखते हैं कि आधा जैसे नदी का जब के द्वारा जब किसी भी स्थलखंड का अपरदन हो जाती है तो आखिरी जो स्थलाकृति जो बचती है उसको क्रिकमे महोदय पैन प्लेन, यानी वह क्या चीज से संबोधित किए हैं, पैन प्लेन से। जबकि डब्ल्यू एम डेविस महोदय उसी को जो है पेनी प्लेन कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि 1933 की अवधारणा जो है वह क्रिकमे के द्वारा है, तो इसका सही आंसर बी होगा। नेक्स्ट को देखिए कि नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक बहुचक्रीय भूदृश्य का उदाहरण नहीं है? ए में है सुंदरबन, बी में है अपलेशियन उच्च भूमि, सी में है छोटानागपुर का पठार, डी में है मैकाल श्रेणी। तो देखिए यहाँ जो है बहुचक्रीय भूदृश्य का जो नहीं है वह सुंदरबन है, यानी क्या है एक चक्रीय, यानी सुंदरबन जो देखते हैं गंगा और ब्रह्मपुत्रा के मलबा के निक्षेप से जो विश्व का बृहत डेल्टा का निर्माण हुआ है उसका नाम जो है सुंदरबन है। सुंदरबन का फैलाव जो देखते हैं बांग्लादेश और भारत में है उसका क्षेत्र विस्तार। तो यानी बहुत चक्रीय भूदृश्य का कौन नहीं है, सुंदरबन। तो इसका सही आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपरदन के सामान्य चक्र की अवधारणा की संकल्पना किसने दी थी, यानी नॉर्मल साइकिल ऑफ इरोजन की अवधारणा किसके द्वारा दिया गया है? तो ए में जो है डेविस के द्वारा, बी में जो है स्ट्रॉलर के द्वारा, सी में है पेंक के द्वारा, डी में है थॉर्नबरी के द्वारा। तो नॉर्मल साइकिल ऑफ इरोजन का प्रतिपादक डब्ल्यू डेविस महोदय यानी डब्ल्यू एम डेविस के द्वारा है, तो इसका सही आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंत समुद्री कैनियन के उद्गम पर आविलता धारा, आविलता धारा सिद्धांत का प्रतिपादन कौन किया है? तो ए में जो है सलील, बी में जो है ग्रिगोरी, सी में है डेली, डी में है हैरी है। तो देखते हैं कि जो अंतर समुद्री कैनियन का जो है अबिलता धारा सिद्धांत का प्रतिपादन जो किया गया है वह डेली के द्वारा किया गया है। तो इसका सही आंसर सी होगा। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर मेरे चैनल पे आप प्रथम टाइम है यानी फर्स्ट टाइम है तो इसको सब्सक्राइब कीजिए और इसके लिंक को अपने मित्रों में शेयर कीजिए। थैंक यू मित्रों।